हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे डेवलपमेंट ऑफ रिसोर्सेज के बारे में। रिसोर्सेज जो है वो ह्यूमंस के लिए बहुत ज़रूरी है। ह्यूमंस के सर्वाइवल के लिए रिसोर्सेज बहुत ज़रूरी हैं। रिसोर्सेज हमें कहाँ से मिलते हैं? नेचर से। और ऐसा माना जाता है कि रिसोर्सेज नेचर का फ्री गिफ्ट है। अब कुछ रिसोर्सेज ऐसे हैं जिनको हम डायरेक्टली यूज़ नहीं कर सकते। फॉर एग्जांपल लैंड है। लैंड को हम यूज़ अगर करने, फार्मर्स को लैंड यूज़ करनी हो क्रॉप्स प्लो करने के लिए, तो वो डायरेक्टली सीधा जाके उस पर डायरेक्टली क्रॉप नहीं लगा सकते। फर्स्ट उसको लैंड पे जो अनवांटेड मटेरियल लगा होगा उसको साफ करना पड़ेगा, लैंड को प्लो करना पड़ेगा, जोतना पड़ेगा, फिर उस कहीं जाके वो फील्ड में जो है अपने बीज, फसल के बीज बो सकते हैं। देन उसको वाटर देने की ज़रूरत पड़ती है, फिर जाके उसे वो क्रॉप्स जो है वो उस लैंड से मिलेंगी। अब जैसे मिनरल्स हमें एक्सट्रैक्ट करने होते हैं, हम मिनरल्स को डायरेक्टली हमें सामने मिले और यूज़ कर लिया ऐसा नहीं होता, हमें मिनरल्स को अर्थ से एक्सट्रैक्ट करना पड़ता है। अब क्योंकि रिसोर्सेज को फ्री गिफ्ट्स ऑफ नेचर माना गया है, इसीलिए ह्यूमन बीइंग्स क्या कर रहे हैं, उसका बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, इनडिस्क्रिमिनेटली यूज़ कर रहे हैं। मीन्स जितना यूज़ हमें उसका करना चाहिए, जितनी ज़रूरत हमें उस रिसोर्स की है, वो उसका यूज़ उससे ज़्यादा हो रहा है, जिसकी वजह से वो इन फ्यूचर ख़त्म हो सकता है। अब इसकी वजह से मेन थ्री प्रॉब्लम्स यहाँ पे डिस्कस की गई है। फर्स्ट है depletion of resources for satisfying the greed of a few individuals. कुछ लोग अपने लालच की वजह से रिसोर्सेज का बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, जिसकी वजह से रिसोर्सेज ख़त्म हो रहे हैं। सेकंड है accumulation of resources in few hands which in turn divided the society into two segments, that is haves and have nots और rich and poor. Society जो है वो टू कैटेगरीज में डिवाइड हुई है, एक है हैव्स, सेकंड है हैव नॉट्स, या ऐसे भी हम इसको कह सकते हैं रिच एंड पुअर। हैव्स यानी कि रिच, हैव नॉट्स यानी कि पुअर। अब कुछ कुछ लोगों की वजह से, किसी एक सोसाइटी के एक पार्ट की वजह से जो रिसोर्सेज जो है वो उनके, जब पावर उनके हाथ में आती है तो वो उस रिसोर्सेज का ज़्यादा यूज़ करते हैं, जिसकी वजह से दो कैटेगरी में सोसाइटी डिवाइड हो गई है, हैव्स एंड हैव्स नॉट। और इसकी वजह से, इस प्रॉब्लम की वजह से क्या हुआ है, ग्लोबल इकोलॉजिकल क्राइसिस होना शुरू हुए हैं। अब ग्लोबल इकोलॉजिकल क्राइसिस में कौन सी प्रॉब्लम्स आती हैं, जैसे global warming, ozone layer depletion, environmental pollution, land degradation. अब हम एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे यूएसए, यूएसए में बहुत ज़्यादा पोल्यूशन फैल रहा है, जिसकी वजह से ओजोन लेयर इफेक्ट हो रही है। और ओजोन लेयर डिप्लीशन की वजह से सिर्फ इसका असर यूएसए पे नहीं होगा, ये असर ऑल ओवर वर्ल्ड होगा, जो कि एक ग्लोबल इशू है, ग्लोबल क्राइसिस है।
अब ये हमारी कुछ प्रॉब्लम्स हैं रिसोर्स रिसोर्सेज का ज़्यादा यूज़ करने की वजह से ये कुछ प्रॉब्लम्स जो है वो क्रिएट हो रही हैं। अब ये प्रॉब्लम का सोल्यूशन जो है वो हमें ऐसे कह सकते हैं कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट के थ्रू है। अब सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या है? सस्टेनेबल डेवलपमेंट मीन्स कि हमें रिसोर्सेज का जो है यूज़ ऐसे करना है कि वो आज की प्रेजेंट जनरेशन को भी कम ना पड़े और फ्यूचर जनरेशन के लिए भी हम उसको रिजर्व रख सके। आपको यहाँ पे डेफिनेशन दी है, sustainable economic development means development should take place without damaging the environment and development in the present should not comprise with needs of the future generation. मतलब सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मतलब ये है कि इन्वायरमेंट में डेवलपमेंट तो होनी चाहिए, बट डेवलपमेंट रिसोर्सेज की ऐसी होनी चाहिए कि वो हमारे इन्वायरमेंट को कोई नुकसान ना पहुंचाए और प्रेजेंट जनरेशन को वो रिसोर्स जितना उन्हें उसकी ज़रूरत है उतना मिले और फ्यूचर जनरेशन के लिए भी हम उसको बचा सकें। तो ये था सस्टेनेबल डेवलपमेंट। अब सस्टेनेबल डेवलपमेंट में जो है ये इसमें रियो डी जेनेरियो में एक कॉन्फ्रेंस हुई थी, एक समिट हुआ था 1992 में, जिसमें मोर देन 100 स्टेट्स के जो हैं हेड्स आए हुए थे। ये रियो डी जेनेरियो की जो अर्थ समिट हुई थी ये ब्राज़ील में हुई थी और इस समिट में कुछ प्रॉब्लम्स को एड्रेस किया गया था, इन्वायरमेंटल इश्यूज को डिस्कस किया गया था, उनके लिए कुछ रूल्स पास किए गए थे इस जिसमें एक global climate change and biological diversity के लिए एक असेंबली एक डिक्लेरेशन पास किया गया था। और इसी समिट में जो है इस इस क्राइसिस को ख़त्म करने के लिए एजेंडा 21 को फॉलो किया गया था। अब एजेंडा 21 क्या है ये हम हमारे नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। Thank you.